आपको मोडिफिकेशन दिखाने वाला था आपको मैं अपनी स्कूर्टी में जो ही मोडिफिकेशन मैंने कराई है आपको मैं दिखाने वाला था आपको मैं सारे चीज दिखा हुआ कि मैंने क्या के अपनी स्कूर्टी मोडिफिकेशन कराई है उससे पहले वाट्सप गाइज इट्स योरू वेलकम बैक तो दी चैनल एवर्यवन कैसे आप सब लोग आई हो प्यूटी फाइन तो सबसे पहली चीज अपनी स्कूर्टी में ज यह मैंने पूरे तो इसकी इंसुलेशन वीडियो मेंने बनाई है कैसे कैसे लगवाए हैं तो सबसे पहले जाके आप वह देखिए अरा कंचे का वह थेखिए पास हएले, झाल कि ये Hmmm झाल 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 आपको मैं एक चीज़ एडवाइस करना चाहता हूँ कि स्टील गार्ड जब भी लो तो पहले उनसे बोल दो कि यार मुझे डबलू वाले चाहिए जो नीचे से फिटिंग जा रही है उपर से फिटिंग कर रहा होगे जो यहां स्क्रू लगे होते हैं तो वह तूट जाते हैं बहुत जल्दी ऐसे आपती गड़ी गड़े में गई ठीक है थोड़ा सा ब्रेकर ब्रेकर आते हैं कभी जाता ही उपर नहीं चूई तो वह तूट जाती है तो हमेशा मैं आपको यह एडवाईस करने चाहता हूँ कि हमेशा नीचे वाले जो फिटिंग होती है डवलू में वही वाले लो और उसकी क्वालिटी काफी अच्छी होती है और इसकी क्वालिटी एवण है अब बात कर लेते हैं इसकी सेक्ड द मोडिफिकेशन की जो मैंन तो मैंने इसकी इंसलेशन वीडियो बनाई है कैसे कैसे हुआ था दिल्वा लाइट्स के लिए सबसे पहले क्या होता है जो पूरा इसका है यह पूरा इसको निकाल लेते हैं इसके बाद इस दोनों पार्ट के अंदर इसकी जो रोड होती है है हैंडिल की इसके अंदर ड्रिल के बाद बाले इसकी जो प्लाव कीजिकर अर्शों सबस्वे बाद mendwayते हैंडिल की इसकी क्या इसकति तंप आंचेम में जो और दो क्या किखणाइने अंचेमां इसके लाजिया साफ़िग्स, थार्श, झाल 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 है तो इस नाइट में हैंडिर बार लाइट्स कुछ ऐसी लगती हैं इस का इंडिकेटर इंडिकेटर आप देख सकते हैं साइट का भी विजिबिलिटी है काफी विजिबिलिटी है नाइट में भी क्योंकि बेसिकली नाइट के लिए होता है एंडिवा लाइट्स जो भी लाइट्स होती है बेसिकली नाइट के लिए होती है तो आप देख सकते हैं काफरी अच्छी विजिबिलिटी है एंडिवा अपना लेप्ट साइड का मैंने अभी इसे अन कर दिया है आप देख सकते कि हैंडिवा लाइट्स की विजिबिलिटी अच्छी है अभी दिन में भी एंड रात की विजिबिलिटी आपने देखी लिए कि कैसी विजिबिलिटी नाइट में भी है क्योंकि में नाइट है नाइट में विजिबिलिटी होन काफी safety purpose के लिए visibility होनी चाहिए है अपनी two-wheeler में four-wheeler में so ये दो modification मैंने अभी तक अपने scooty में कर रही है काफी अच्छी लग रही है Henry Bar lights भी and अपने steel guard भी तो I hope आपको आज का vlog पसंद आया होगा है तागो पते ही है क्या करना है like तो जरूर करना है share भी करना है comment भी करना है main cheese do subscribe to my channel and as always खुश रही है अपने आज पास की लोगों खुश रखिये and bye bye